Hello everyone, this is Pawan Sharma. बात करते हैं intraday stocks for twentieth of January. आज निफ्टी ने अपने रिट्रेसमेंट लेवल की, आज मैंने रिट्रेसमेंट चेंज किया है। आज हमने पहला करेक्शन आया है तो पहले करेक्शन के अकॉर्डिंगली रिट्रेसमेंट को टॉप से बॉटम जो पहले था अब बॉटम से टॉप कर दिया है ताकि पता चल जाए कि रिट्रेसमेंट लेवल कितना हमारे पास में अवेलेबल है। इसने क्या किया है, 23.6 से ही बाउंस किया है। अगर आप देखेंगे ऑलमोस्ट वहीं से बाउंस किया है। और इसका जो आज का लो बना था वो बना था 17,880। जो फॉल आया है आज, कल मैंने आपसे कहा था कि जो कल का फॉल है उसके अंदर वॉल्यूम मिसिंग थी, लेकिन आज का जो फॉल है उसकी वॉल्यूम कल के और परसों के कंपैरेटिवली ज्यादा है, which means we can be bearish if this level is broken. जो ये लेवल आप देख रहे हैं अगर ये ब्रेक हो जाता है तो मार्केट कैन टर्न बियरिश और इसके बाद में अगला लेवल बनेगा 17,600 का। वैसे भी हमारा टारगेट जो है 17,800 का यहाँ पे क्लोज हो जाता है। हमेशा एग्जैक्ट नहीं होता स्टॉक मार्केट में। 17,800 का मतलब होता है एट सेवन फिफ्टी या 850 के अराउंड तो भी चलेगा, because बहुत क्लोज लेके चलेंगे या एग्जैक्ट पॉइंट पर सोचेंगे तो कभी ऐसा होता नहीं है। तो अगर आप नोटिस करेंगे क्या हुआ था, जब ये नीचे गिरा था तो उसने वहीं से बाउंस बैक किया और जो लो बनाया वो 880 का बनाया। यही लेवल अब हमारे लिए कल के लिए काम आएगा। तो हमें करना क्या है, अगर कल 17,880 का लेवल ब्रेक हो जाता है, ब्रेक होने के बाद में उसके नीचे निफ्टी ट्रेड करना शुरू कर देता है तो डायरेक्टली आपका जो टारगेट बनेगा वो बनेगा ये, तो आप यहां पे सेल कर पाएंगे फॉर अ टारगेट ऑफ 17,600। जैसे मैंने इससे पहले भी कहा था कि 200 को ब्रेक कर दे तो आप आराम से पुट ले सकते हैं हैवी वॉल्यूम्स में, और उसके बाद में हमारा टारगेट निकल के आएगा समवेयर क्लोज टू 900 से लेके 800 के बीच में। So which is covered now. Once again I am saying कि अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो थोड़ा सा हर्डल आपको मिलेगा 17,800 का और उसके बाद में 17,600 बहुत आपको क्लियर नजर आएगा। अब आपको करना क्या है, 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके जाना है निफ्टी को। और निफ्टी को जब 30 मिनट टाइम फ्रेम देखेंगे तो उसने क्या किया था, एक एक हाई बनाया था जो था 17,960 का। तो अब हमें करना क्या है, 970 कर लेते हैं क्योंकि 10 पॉइंट ऊपर करके, और हमारे लिए अब ये लेवल हो जाएगा बाय का। मार्केट फ्लैट ओपन करे, 970 के ऊपर जाए, वहां अपने आप को होल्ड करे तो डेफिनेटली आपको राइज देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर वो रेसिस्टेंस फेस करे, वापस डिप करे, 950 को ब्रेक करे तो फिर से आप सेल कर पाएंगे। मैं सेल ऑन राइज 950 के नीचे कह रहा हूं, वहां नहीं। और अगर नीचे गिरती है वापस से 850 के आसपास अगर होल्ड करके बाउंस करे तो 880 पे नहीं, 850 से आप उसको वापस से बाय भी कर सकते हैं। जस्ट फॉर इंट्राडे की बात कर रहा हूं मैं। उसके ऊपर चला जाता है और वापस से 1800 अचीव कर लेता है, सॉरी 18,000 वापस से अचीव कर लेता है, तो यहां से आप वापस से जो है वो कॉल बाय कर पाएंगे। तो ये करेक्शन हमारा कंप्लीट हो जाएगा और once again market will be back on the track. लेकिन अभी क्या हो गया है, कल हमारा वीकली एक्सपायरी है और आने वाले हफ्ते में मंथली एक्सपायरी है और उसके बाद में इमीडिएटली बजट भी है दो तीन दिन में। तो ये जो आने वाला टाइम है, दस दिन जो है, ये काफी वॉलेटाइल रहने वाले हैं। हो सकता है मार्केट कोई क्लियर डायरेक्शन ना लें और जब मार्केट बहुत ज्यादा वॉलेटाइल हो जाती है तो याद रखिएगा जो ऑप्शन बायर्स होते हैं उनको 90% लॉस होता ही होता है। ऑप्शन सेलर्स कभी भी उनको प्रॉफिट में नहीं जाने देते हैं, because option buyer को वॉलेटाइल मार्केट को ट्रेड करना नहीं आता इन डेरिवेटिव सेगमेंट, और जो सेलर्स होते हैं उनको अच्छे से पता है किस टाइम पे करना क्या है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं बार-बार कि एक दो दिन के लिए ही ट्रेड होल्ड करें, लंबा भी ना सोचें। तो ये रहेगा हमारे पास निफ्टी के लिए। बात करें अगर बैंक निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी में सिचुएशन काफी क्लियर है। ये हमारे पास में हर्डल था, that was thirty seven nine hundred. कल भी आपको कहा था कि अगर ये इसको ब्रेक कर देता है तो सीधा एक तो लेवल आपको ये मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यहीं से उसका सपोर्ट मिलेगा और राइज करेगा। अब ये लेवल जो है, यही लेवल जो आप यहां देख रहे हैं, यही लेवल अब हमारे लिए सपोर्ट है। इसी से पहले भी बाउंस बैक किया है, पहले का मतलब आज किया है, तो यही लेवल को ब्रेक होने के बाद में हम फर्दर सेल करेंगे। आज majority of the sectors closed in red, लेकिन अगर पीएसयू बैंक की बात करेंगे तो वो टू परसेंट पॉजिटिव में क्लोज हुआ है और वो हो सकता है कल बैंक निफ्टी को फिर से सपोर्ट करे, क्योंकि इसने उसको फॉल करने से बचा के ऑलमोस्ट अपने इस रिट्रेसमेंट लेवल के ऊपर ही जाके क्लोज कराया है। तो हमें इसको ब्रेक होने के बाद में बाय करना है, सॉरी सेल करना है नीचे की तरफ। अगर वो ब्रेक करे, थोड़ी देर होल्ड करे तो आप सेल कर सकते हैं। अगर आप, जैसे मैंने उसमें कहा था आपको, आ, निफ्टी में कि थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे आप उसको ब्रेक करेंगे और थर्टी मिनट के ब्रेक होने के बाद में आज की क्लोजिंग है thirty eight zero forty one की। तो जब उसने ब्रेक किया था, वापस राइज किया था, उसके अंदर लेवल आया था थर्टी एट वन फिफ्टी का, जैसे वहां पे नाइन सेवेंटी का आसपास आया था, यहां पे वन फिफ्टी का है। तो वंस अगेन यही लेवल जस्ट लाइक निफ्टी हमारे लिए रेसिस्टेंस बन जाएगा और इसको ब्रेक करने के बाद में अगर बैंक निफ्टी इसके ऊपर क्लोज करता है तो याद रखिएगा यहीं से अगला टारगेट आपका निकल के आएगा थर्टी एट फाइव हंड्रेड का। So we will buy above one fifty for a target of thirty eight five hundred, we will sell below thirty seven nine hundred for a target of thirty six nine hundred. Let's see how the market is going to provide us. याद रखिएगा ज्यादा लंबे ट्रेड भी मत सोचिए और अगर ऑप्शन ट्रेड करने हैं तो प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट का ट्रेड कीजिएगा, because when the market is very volatile, option buyers mostly come out in losses. Recap में हमारा पहला पिक है चंबल फर्टिलाइजर, बाय था फोर सेवेंटी का, तो इमीडिएटली मार्केट ने जो है राइज किया, उसके बाद एक करेक्शन लिया, तो पहले हम थोड़ी देर रुकेंगे, उसके बाद हम देखते हैं फोर सेवेंटी का लेवल हमें कहाँ अचीव हुआ, सो that was here. उसके बाद में ऑलमोस्ट पूरा दिन ही उसी रेंज में रहा, लास्ट में मेरे लेवल के अकॉर्डिंगली सेकंड टारगेट हिट हुआ, लेकिन पूरा दिन आप स्टॉक में नहीं बैठते हैं तो इसलिए अवॉइड कीजिएगा। अगला ट्रेड हमारे लिए रहेगा that was Auro Pharma. In Auro Pharma 675 का बाय था, सो that never got achieved, एक बार पहुंचा था यहाँ पे, और नीचे की तरफ ट्रिपल सिक्स का हमारा सेल था, so that was here, first time यहाँ पे आया और वहीं से आपको जो है हो सकता है आपको 2-3 पॉइंट का यहाँ लॉस मिला हो, so that will be in Auro Pharma. Then we had the third trade was Aarti Industries. In Aarti Industries 1090 that never got achieved, 1078, so 1078 was somewhere close to here. तो यहां से ऑलमोस्ट आपके पास में, uh, 1058, so that is almost close to our second target on the sell side. Then the next trade was LIC Housing Finance, 382 का हमारे पास में सेल था और 370, सॉरी बाय था, 376 का सेल था, तो 376 पे कंफर्टेबली रेसिस्टेंस फेस किया और उसके बाद फॉल किया and hit our second target on the sell side. Second target हमारा 370 का था, तो 367 का लो बनाया, सो that was in LIC। पहला ट्रेड हमारा रहेगा एसबीआई। एसबीआई को पिक किया है फर्स्ट, पीएसयू बैंक ने अगेंस्ट ऑल ऑड्स 2% पॉजिटिव में जाके क्लोज किया है। सेकेंडरी सिर्फ उसकी रीजन नहीं है, एक अच्छी जो है वो पैटर्न भी बना रहा है जिसको आप कहते हैं बुलिश एनगल्फिंग, और यहीं पे उसका 520 पे रेसिस्टेंस है। देखिए अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, मतलब पहले एसबीआई इसको ब्रेक करे, ब्रेक करने के बाद इसी के ऊपर थोड़ी देर ट्रेड करे, थोड़ी देर का मतलब 10 मिनट होता है, 9:30 से पहले आप बिल्कुल ट्रेड नहीं लेंगे, उसके बाद सोचेंगे, तो उसके बाद अगर ये होल्ड करता है 9:20 के बाद में, तो यहाँ पे आपका बाय बनेगा। अंडरस्टैंड ये उसका इमीडिएट रेसिस्टेंस भी है और काफी स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। अगर 520 पे उसको रेसिस्टेंस मिला तो आप ऑन 520 भी सेल कर सकते हैं। हाँ, अगर वहां तक नहीं जाता, फ्लैट ओपन करके नीचे आना शुरू कर देगा तो 510 के नीचे आप सेल कर पाएंगे इन एसबीआई। अगला रहेगा हमारे पास निपॉन लियाम इंडिया, जिसको नैम इंडिया के नाम जाना जाता है। इसमें हमने पहले देखिएगा यहाँ पे अगर नोटिस करेंगे तो ये एक जो है रेसिस्टेंस और सपोर्ट की तरह काम कर रहा है एंड the level is 365 के अराउंड, which means आज की क्लोजिंग है हमारी 360 की है, उसके इमीडिएट ऊपर एक काफी अच्छी रेसिस्टेंस है। तो जैसे आपने अभी एसबीआई को देखा 520 का लेवल, सिमिलरली ये लेवल इसके लिए काम करेगा फॉर ब्रेकआउट। तो अगर इसके ऊपर जाता है, इसके ऊपर थोड़ी देर होल्ड कर जाता है, तो definitely you will see a very good rise in NAM India. ये उसका ऑलरेडी रेसिस्टेंस है, कई बार यहां से फॉल कर चुका है, तो अगर इसको यहीं से वापस, अ, जो है रेसिस्टेंस मिला तो आपके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी रहेगी सेल करने की भी। So that's the reason behind it. अगला ट्रेड रहेगा जिंदल स्टील। मेटल सेक्टर में आज काफी जो है मूवमेंट रहा है और मैक्सिमम स्टॉक्स ने थोड़ा सा बुलिश मूवमेंट ही शो किया है। हमारे पास में ये जो लाइन देख रहे हैं आप, ये लाइन पहले से चली आ रही है और इमीडिएटली हमारे पास में ये सपोर्ट है।
तो इसने सपोर्ट से बाउंस किया और ये लाइन जो है, ये जो ट्रेंड लाइन है, ये उसका रेसिस्टेंस है, विच मींस इसको ब्रेक करने के बाद में, होल्ड करने के बाद में ये इनिशिएट करेगा बाय। ये ऑलरेडी रेसिस्टेंस है, विच मींस अगर यहीं से रेसिस्टेंस फेस किया तो वापस से आपको जो नीचे का टारगेट मिलेगा वो 401 से लेके 395 का हो सकता है, बिकॉज स्टॉक जब रेसिस्टेंस फेस करता है तो बड़ा डिप लेता है। So that's the reason behind Jindal Steel. Our next trade will be Dabur. Dabur का भी सिचुएशन सेम है, पहले गिरा, उसके बाद एक कंप्लीट राउंडिंग बॉटम बनाया और एज अ सपोर्ट इसको यूज किया, फिर इसको एज अ रेसिस्टेंस बनाया, फिर ट्राई किया, once again it is on the same level, which means ये लेवल ब्रेक होता है, इसके ऊपर होल्ड करता है स्टॉक तो हमारे लिए बाय इनिशिएट होगा। यही रेसिस्टेंस बना तो हमारे लिए इक्वल सेल अपॉर्चुनिटी लेके आएगा डाबर। और वैसे भी आज एफएमसीजी में काफी मूवमेंट रहा है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि अगर ये ब्रेक किया तो काफी अच्छी जो है बाइंग आपको देखने को मिलेगी। So that the reason behind it. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल है, जैसे हमारा Membership Program का लिंक है और कुछ डीमेट्स अकाउंट के लिंक्स हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं for your benefits. Plus comment करना मत बंद कीजिएगा, आपके कमेंट से हमें फ्यूचर टॉपिक्स के बारे में पता चलता रहता है और उसके बारे में आइडिया मिलता रहता है। That's all for today guys, I will see you into my next video. Have a nice day, take care.